इन्हें के पैर से करना आपको खरते हैं, इसकी हैद प्लेशन तो जैसे आपको बहुत दर्द होता हैं जॉइंट्स में, कम वरा कर जाती है, ठीके, यह हमारी प्रैटिस है पैर से कर पाते हैं, ना हो तो आप किसी की भी हैद प्लेख है इस तरह से, यह जेकिए, बहुत अच् इसी तरह से एसे, दूसरी साइड में, बहुत अच्छे से रवीं करने, एक जला पर कम से कम दस बार, जैसे यहां पर रिया, एक, तो, तिन, चार, पांच, छे, साथ, आथ, नो, दस, फिर दीरे से आगे बढ़ते जाएंगे, इसी तरह से यह जाए, यह जाए, यह जाए, इसके लिए आपको घर में किसी की हैट लेनी पादेगी, तो, यहां से, जैसे आपके टांगों में दर्ब रहता ना, अगर आप सिर्फ यही कर पाओ, तब भी ठीक हो जाएगा, यह जाए, यह जाए, यहां आप खुद भी कर पाओ, वो तरीका भी बता दूगी में आपको इसके बाद कुद पंच करवा का टीट पंच बताओंगी आपको, वो भी घर पर कर पाओगी आपको, बस-बस, बस-बस-बस-बस हो गया, यह तको पिलकुल बच्छी से रभी करनी आपको, आप यह देखियो, आपकी बॉर्णी किता अच्छा होगी, अगर जैसे कई वार लगता है, लो कि सुबह उड़ते हो, इसमें कमर अकड़ गई है, आपकी तबनी पे थोड़ा बाले प्रणी चीक है, तो उसके बार देखियो, अभी तो मैं आपको कर देती हूँ, इस तरह से उपर से लेंगे, नीचे की तरह, इस तरह से अथुरा अच्छा होगी, इससे क्या होगा, जैसे कि कई आपको पे मर चिपक जाता है, तो अच्छ अच्छा होगा, और यह चीज़ आप खुद कर सकते हैं, यह दो हाथ है, यह देखिया, हाँ, यह देखिये, हाँ, इस तरह से कर आप, हाँ, यह देखिये, और यह आप दिन में दो बार दिंग बार करो, कोई दिकत नहीं है, पुए साइड इफेक्ट होने मादा, अच्छा आप डेली करना ही आप बैक पेकरी यह करें इसी तरह से अगर आपको लगी कि गुट्टे में बहुत दर्द हो रहा ना इसी टाइम आपको रिलीव मिलेगा अराम उसी टाइम उसी टाइम उसी काम बिल्कुल और देखो आपको मैं ऐसे कर यह तब भी राम मिल रहा होगा ठीक अब अब आप अब आप बना सकते हो घर पर भी कर सकते हो यह नीता जी है इनको पोटली बनानी सिखाएंगे अभी ठीक है इससे पहले हम आपकी ऑईलिंग करेंगे ऑईल थेरपी होगी उसके बाद हम पोटली से पूरा सिखाई करेंगी इसके लिए लिए नमक आप कम जीरा डाल दिया जीरा डाल दिया कम जाद के कोई टैंशन लिए नहीं कोई नुकसान नहीं है ना इन चीजों का ठीक है यह हम पोटली बना रहे हैं देखो बजार से भी मिल जाती है तो हम जो अपने हाथों से बनाते उसके ज्यादा हो रहता है ना और यह घर पे सारी करते ज्याइंट्स पे बहुत ही अच्छा कीश्मेंट आई यह खोड़ो है यह अश्वगंदा का चूरन है यह देखिए यह डाल आपने एक चमच डाल दिया दो चमच डाल दो यह उस हिसाब से होगा जिस चमच का नमक होगा तो यह आप पार है नमक की कॉंटिटी है इसको गरम करना है गरम करके और टालेंगी मैं गरम करके बताओं को यह इस तनह से आप घर पे इढ़ी ओना ठी करेंग्या तरह यह आप नाजियला को सीक्रा या तिल तेल भी यूज़ कर सकते हैं ठीक ह ocasional मसाज वा इस तरछ से मसाज करेंगे नीकी पूरे हैं पेसंते होल जॉल पर इसी तरह से आपको लगाना है इस तरह से लगाएंगे अब यह निचे इधर जॉइंट पर जॉइंट पर बहुत अच्छे से ओल लगाना है यहां से इदके गुलाई में करेंगे इस तरह से प्यार के पूरा तलवे पे पूरे जॉइंट को कवर करना है जॉइंट पेन के लिए पूटली जो सिकाई करते हैं और थेर्पी बहुत ही अच्छी रहती है आँ दिफाए दे रहाए यह देखिए ग्याश पे रखाई क्वण इसको इससरा से गरं करेंगे ठीक जब यह ब्रावन हो जैएगा ना इससाड़ा से गरं कर रहा है इसको ब्राउन हो जाए varat अगर लगे की कुछ अपने सिफका और करना कीया ना इसी ते तरह से नहीं करनािया पर्ले को लुछ करना रही कर्ना चाहुआ है देखो हुआ को वे आफ यही तरीका करना तो condensed वी था लगा एफ इस यह तरह से के वालों के लिए स्टीम बहुत अच्छी है बड़ी जल्दी अराम आता है यह आप घर पर भी कर सकते हो, इजी है, तो यह नीता जी है हमारे बास, इनको और्थराइटिस की पॉलम है, जॉइन्ट स्पेंड किये 10 यह से, काफी परिशान नहीं है, तो अनीता जी बताइए अभी आपको यह थेरपी दिये, कैसे लग रहा है, अप्छा लग रहा है, प्